Guys data structures and algorithms के इस वीडियो में हम लोग आज Stack Data Structure देखने वाले हैं और Stack Data Structure जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ रीजंस के लिए हम लोग बात करेंगे क्या होता है स्टैक्स, और ये जो मैंने नोट्स आप लोगों के लिए भी बना रखे हैं ना, ये मैं आप लोगों को देने वाला हूँ एज पीडीएफ डाउनलोड। और यहाँ पर हम लोग सबसे पहले स्टार्ट कर देते हैं अपने Stack के डिस्कशन का कि Stack क्या है। तो जैसे कि मैंने यहाँ नोट्स में लिखा हुआ है, Stack is a linear data structure, और देखते हैं कि ये किस तरह का linear data structure होता है। सो गाइस, यहाँ पे आ चुका हूँ मैं अपनी वन नोट नोटबुक में और फटाक से मैं ड्रॉ करूंगा यहाँ पर आप लोगों के लिए एक स्ट्रेट लाइन की मदद से कुछ इस तरह से, फिर कुछ इस तरह से, और फिर इस तरह से एक कंटेनर में भी आप इसको कह सकते हो कि एक डब्बा टाइप का मैंने ड्रॉ कर लिया है। और आप लोग ये सोच रहे होगे कि यार ये डब्बा मैंने ड्रॉ क्यों किया है, मतलब क्या मेरा यहाँ पर मकसद क्या है इस डब्बे को ड्रॉ करने का। तो Stack आज आप लोगों को समझ में आ जाएगा, बस आप इतनी हिंट ले लो मुझसे। और यहाँ पर मैं आप लोगों को अब बताता हूँ कि ये क्यों मैंने बनाया। तो देखो यहाँ पर ऐसा होता है कि जो हमारी Stack होती है वो एक डब्बे की तरह ही होती है, ठीक है। मैं अगर इस डब्बे के अंदर मान लो कोई वस्तु डाल देता हूँ, मान लो ये एक वस्तु है, ठीक है, और मैं इसको डाल देता हूँ कहाँ पर, मैं इसको मान लो डाल देता हूँ अपने इस डब्बे के अंदर, तो ये डब्बे के अंदर आ जाएगी, ठीक है। और मैं इस तरह की थोड़ी दो चार वस्तुएं और बना लेता हूँ, और ये वस्तुएं मान लो मेरे पास पड़ी हुई हैं, ये जो वस्तुएं हैं मुझे इन वस्तुओं को इस कंटेनर के अंदर डालना है। तो मैं ऐसे तो डाल नहीं सकता, अब यहाँ पर वन नोट में मैं डाल सकता हूँ, लेकिन अगर मुझे रियल में कंटेनर में डालना है वस्तु को तो मैं ऐसे डालूंगा, ऐसे डालूंगा इसके अंदर, और ये मैंने इसके अंदर ये डाल दिया, ठीक है। मान लो इस वस्तु का नाम है वस्तु नंबर एक, ठीक है, क्या नाम है इस वस्तु का, वस्तु नंबर एक। तो मैं इसको मार्क कर दूंगा यहाँ पर लाल कलर से कि भाई ये है वस्तु नंबर एक। तो यहाँ पर जल्दी से टाइप कर देता हूँ वस्तु नंबर एक, ये वस्तु नंबर एक है, ठीक है। अब अगर मान लो मैं एक दूसरी वस्तु यहाँ पर डालूँ इसके अंदर, और आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ये चल क्या रहा है। मैं आप लोगों को सबसे पहले वस्तुएं डाल के दिखाता हूँ, थोड़ा सा मेरे साथ बने रहो यहाँ पर। ये वस्तु नंबर दो मैंने डाल दिया, ठीक है। और वस्तु नंबर दो अगर मैं यहाँ पर डालूंगा तो सिंपली मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से ऐसे वस्तु नंबर दो जो है यहाँ पर टाइप कर दूंगा, ठीक है। तो वस्तु नंबर दो यहाँ पर आ चुका है और ये वस्तु नंबर दो मैंने इसको मार्क कर दिया है। सिमिलरली मैं वस्तु नंबर तीन, वस्तु नंबर चार, वस्तु नंबर पाँच और वस्तुएँ डाल सकता हूँ। कब तक डाल सकता हूँ वस्तुएँ, और एक लिमिट है वस्तुएँ डालने की भी, ऐसा नहीं है कि मैं इसमें वस्तुएँ डालता रहूँगा, पूरी दुनिया इसी कंटेनर के अंदर डाल दूँगा, ना ना, ऐसा नहीं होगा। मैं वस्तुएं इस कंटेनर के अंदर तब तक डाल सकता हूं जब तक इस कंटेनर में जगह है, ठीक है। तो ये जो कंटेनर है हमारा, इसमें जब तक जगह रहेगी ये वस्तुओं का स्वागत करता रहेगा। लेकिन जैसे ही इसके अंदर जगह ख़त्म हो जाएगी, मान लो मैंने इसके अंदर डाल दी बहुत सारी वस्तुएं, मैं ज़रा और वस्तुएं बना लेता हूँ यार, और ये वस्तुएं डाल डाल के अगली वस्तु जब आएगी, ये होता है ना जनरल का डिब्बा होता है ट्रेन में, तो जब सब लोग चढ़ने की कोशिश करते हैं, अगर आपने ट्रैवल किया तो पता होगा, मैंने तो बहुत ज़्यादा करता हूँ। अगर आप जर्नल के डब्बे में चढ़ने की कोशिश करते हैं, एक टाइम ऐसा होता है कि उसमें एक इंसान की भी आने की जगह नहीं होती। अगर आप इंडिया से हैं, इंडियन रेलवे की यहाँ पे बात कर रहा हूँ मैं, और अगर आप चढ़ते हैं उसके अंदर लोग बोलते हैं भाई फुल हो चुकी है ट्रेन, कहाँ आओगे, ऐसे बोलते हैं लोग खिड़की पर खड़े हो गए। तो वही कंडीशन यहाँ पर जब हो जाती है उसे हम कहते हैं कि भाई Stack जो है यहाँ पर फुल हो चुकी है, अब आप इसके अंदर जो है एलिमेंट्स को नहीं डाल सकते, ठीक है। अब अगर आप कोशिश करते हो डालने की, होता है ना कुछ लोग कुंडा पकड़ के लटक जाते हैं ट्रेन में, which is not recommended by the way, ठीक है। आ, बहुत ज़्यादा खतरनाक है, बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, किसी को नहीं करना चाहिए ऐसा। लेकिन मान लो जगह बना के आने की कोशिश भी करते हैं अगर कोई, तो क्या होता है उसे कहते हैं Stack ओवरफ्लो। तो ये Stack ओवरफ्लो हो गई कि भाई ट्रेन में जगह नहीं है, कहाँ बैठोगे बाबू, ऐसे बोलते हैं। अगर आप आ, मतलब ट्रैवल करते हो ट्रेन में तो होगा, आवाज़ें आने लगती हैं पीछे से, अरे कहाँ आ रहे हो बाबूजी, कहाँ आ रहे हो भाई, हो गया भाई हो गया, ऐसी ऐसी आवाज़ें आने लगती हैं पीछे से। तो बस बिल्कुल वही है, ये Stack ओवरफ्लो की कंडीशन हो जाती है। तो अब आप लोग कहोगे कि यार ये चल क्या रहा है, मतलब क्या Stack, क्यों Stack, मैं ऐसा क्यों करूं, मतलब क्या कंटेनर, मतलब कुछ भी बोलने जा रहे हो। तो मैं आपको बताता हूँ कि क्यों मैंने यहाँ पर ये Stack की बात की, या फिर हम लोग क्यों इंटरेस्टेड हैं इस तरह के डेटा स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो अगर हम Stack को एक डेटा स्ट्रक्चर के तौर पर डिफाइन करें तो सबसे पहले Stack एक लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है और उसमें जो ऑपरेशंस परफॉर्म्ड होते हैं वो लीफो मैनर में होते हैं। लीफो का मतलब लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। अब मान लो कि आपका ये जो कंटेनर है इसके अंदर आपने आइटम नंबर वन डाला। अगर मैं कहूँ कि मुझे आइटम नंबर वन निकालो, निकाल कर दो बिना आइटम नंबर टू को निकाले, क्या ये संभव है? अब आप ये मत कहना कंटेनर को काट देंगे, वो ज़्यादा हो जाएगा, नहीं संभव है, ठीक है। कंटेनर को काट दो तो, तो बहुत कुछ संभव है, फिर तो मतलब कुछ भी कर लो, ठीक है। तो वो तो मैं ऐसे भी निकाल सकता हूँ मतलब वन नोट में। तो मैं ये कह रहा हूँ यहाँ पर कि अगर आपको वस्तु नंबर एक निकालना है, बिना वस्तु नंबर दो, तीन और चार को छुए आप नहीं निकाल सकते। जो चीज़ अंत में गई है वो सबसे पहले बाहर निकलेगी, जो चीज़ अंत में गई है वो सबसे पहले बाहर निकलेगी, जो चीज़ लास्ट में इन हुई है वो फर्स्ट आउट होगी। यहाँ पर इस केस में अगर मैं इन दोनों को मार्क कर दूं इस तरह से, मैं इन दोनों को मार्क कर देता हूँ यार, और इसको मैं तीन कर देता हूँ और इसको मैं चार कर देता हूँ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो हमारा आ, सबसे पहले बाहर आने वाला होगा, अगर मैं इन सारी वस्तुओं को बाहर निकालने का प्लान बनाता हूँ तो सबसे पहले जो मेरी वस्तु बाहर आने वाली है वो आने वाली है वस्तु नंबर चार। तो ब्रिक नंबर फोर, अगर इनको ब्रिक कह लो, वस्तु आपको थोड़ा अजीब लग रहा है अगर, तो इसको ब्रिक कह सकते हो आप। तो ब्रिक नंबर फोर जो है वो सबसे पहले बाहर आएगी, और ब्रिक नंबर थ्री उसके बाद फिर ब्रिक नंबर टू, यानी कि जो सबसे पहले घुसी है वो सबसे बाद में आएगी बाहर। और यहाँ पर जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया लास्ट जो इन हुआ है वो फर्स्ट आउट हो जाएगा और जो फर्स्ट इन हुआ है वो लास्ट आउट होगा। तो फीलो भी कहते हैं इसको, लीफो के साथ साथ फीलो भी कह देते हैं। फर्स्ट जो इन है वो लास्ट आउट होगा और लास्ट जो इन है वो फर्स्ट आउट होगा, ठीक है, क्योंकि ये जो कंटेनर है वो एक बंद डब्बा है, तो इसलिए ऐसी प्रॉपर्टी होती है Stack में, ठीक है। तो ये वस्तुएं मैंने रखी थी, ये रखे रहने देते हैं यहाँ पर। तो Stack आप लोगों को यहाँ पर समझ में आ गया होगा अभी कि ये क्या चीज़ है, मतलब होता क्या है ये समझ में आ गया होगा। मैंने यहाँ पर लिखा है item number two which is entered the basket last will be the first one to come out, यानी कि बाहर आने वाला सबसे पहला एलिमेंट होने वाला है वस्तु नंबर दो, अगर मैं इसको बाहर निकालूँ तो, ठीक है। लेकिन हम इस तरह के डेटा स्ट्रक्चर में भले ही क्यों रुचि लेंगे, हम क्यों इस तरह के डेटा स्ट्रक्चर में रुचि लेंगे? तो हम इस तरह के डेटा स्ट्रक्चर में रुचि इसलिए लेंगे क्योंकि इसकी कुछ एप्लीकेशंस होती हैं जो कि हमारे लिए कुछ दूसरे कामों को करना बहुत आसान बना देती हैं। और वो एप्लीकेशंस क्या होती हैं, सबसे पहले हमने बात की थी फंक्शन कॉल्स की, ठीक है। अगर आप लोगों को मालूम हो फंक्शन कॉल्स के बारे में, जो कि मैंने आप लोगों को बताया था कौन से वीडियो में, मैंने आप लोगों को कुछ पहले ही वीडियो में बताया था, वो पहले या दूसरे पहले वीडियो में बताया था इनफैक्ट, कि आपकी जो हीप होती है, यहाँ पर मैंने आप लोगों को हीप बना कर दिखाई थी, Stack बना कर दिखाई थी। ये देखो Stack मैंने यहाँ पर आप लोगों को बना के दिखाई थी। और ये जो Stack है, मैंने बोला था कि इसके अंदर अलग-अलग फंक्शंस जो कि मेन के अंदर होते हैं उनका एक्टिवेशन रिकॉर्ड को रखा जाता है। तो अगर मैं उसकी बात करूं वापस से यहाँ पर, तो इस तरह के सिस्टम को डिज़ाइन करने में Stack बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। तो अगर मैं यहाँ पर कह दूँ कि भाई ये मेरी Stack है, ठीक है, और मैं ज़रा तो कोई दूसरा कलर लेना चाहूँगा इस बार और पर्पल ले लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर Stack अगर बनाना चाहता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं Stack बनाना चाहता हूँ मान लो, और यहाँ पर मान लो मैं इसकी Stack बना देता हूँ, इनको ज़रा फंक्शन कॉल्स को रख देता हूँ। तो क्या होगा कि मैं ज़रा इरेजर से इसको मिटा लेता हूँ और यहाँ पर ज़रा सी जगह बना लेता हूँ, ठीक है, Stack के लिए। तो यहाँ पर Stack के अंदर मैं क्या करूँगा, मान लो मेरा एक मेन फंक्शन है, ये मेरा मेन फंक्शन है मान लो, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इसको अंदर डाल दूँगा Stack में, ठीक है, इसको मैं Stack में डाल दूंगा। अब जो मेन फंक्शन की Stack है, मान लो मेन ने कॉल किया किसी दूसरे फंक्शन को, तो मैं उस फंक्शन की दूसरी Stack बना दूंगा। फिर सिमिलरली उसने भी अगर किसी फंक्शन को कॉल किया तो क्या होगा, तो यहाँ पर मैं उसको भी अंदर डाल दूंगा Stack के, ठीक है। और फाइनली जैसे ही वो फंक्शन रिटर्न हो जाएगा मैं Stack से बाहर निकाल दूंगा, और सिमिलरली मैं जैसे जैसे फंक्शन रिटर्न होते जाएंगे मैं इनके एक्टिवेशन रिकॉर्ड्स को डिस्ट्रॉय करता जाऊंगा। और फाइनली जब हमारा प्रोग्राम अंत होगा तो हमारे पास सारी स्टैक्स जो हैं, इनफैक्ट जो हमारी एक Stack है वो खाली हो जाएगी, जो Stack है हमारी वो खाली हो जाएगी। तो इस तरह के सिस्टम्स डिज़ाइन करने में Stack बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, ठीक है। एक और एप्लीकेशन देखते हैं, मैंने यहाँ पर एप्लीकेशंस के बारे में बात की। दूसरी एप्लीकेशन है हमारी Stack की इनफिक्स टू पोस्टफिक्स कन्वर्जन, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर अभी बात करना चाहूँगा हमारी तीसरी एप्लीकेशन की, पैरेंथेसिस मैचिंग, ठीक है। तो क्या होता है कि हमको कभी-कभी पैरेंथेसिस मैचिंग एक एक्सप्रेशन में करनी पड़ती है कि भाई अगर एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखा है जिसमें कि पैरेंथेसिस का यूज़ हो रहा है, तो क्या वो मैथमेटिकल जो एक्सप्रेशन है वो वैलिड है या नहीं है, पैरेंथेसिस उसमें करेक्टली मैच की गई है या नहीं की गई है, वो हम निकालने के लिए Stack का यूज़ करते हैं। और बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं Stack की। अभी अगर हम Stack को सीखने से पहले ही इस तरह के सवाल करना स्टार्ट कर देंगे, Stack क्यों सीखें, क्या फ़ायदा है, मैं तो ये कर सकता हूँ, मैं तो वो कर सकता हूँ, Stack की क्या ज़रूरत है, दैट इज़ नॉट ऑप्टिमल. मैं यहाँ पर आप लोगों से कहूँगा कुछ देर के लिए Stack को सीखो और हम जब आगे बढ़ेंगे इन सवालों के जवाब आपको अपने आप ही मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आगे बढ़ते हैं और Stack को डिफाइन करते हैं as an abstract data type. अब अगर आप लोगों को इस चीज़ ने डरा दिया तो मैं आप लोगों को बता दूं कि Stack ADT जो मैंने यहाँ पर लिखा है, मैं Stack को as an abstract data type यानी कि कुछ methods के साथ और कुछ डेटा रिप्रेजेंटेशन के साथ मैं रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ as an abstract data type. मैं अपने प्रोग्रामर को जो मेरे लिए Stack प्रोग्राम करेगा उसको बताना चाहता हूँ कि भाई मुझे ये ये चीज़ें चाहिए exactly like I am writing in my ADT, यानी कि मैं जैसे तुमको ये एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप दे रहा हूँ मुझे ये इम्प्लीमेंटेड चाहिए। तो आपका प्रोग्रामर पूछेगा आपसे कि भाई क्या चाहिए आपको, मैं कहूँगा मुझे क्या चाहिए, मुझे एक पॉइंटर चाहिए टॉप मोस्ट एलिमेंट पर, ठीक है। देखो Stack को हम किसी भी तरह से इंप्लीमेंट कर सकते हैं, हम एरे से भी कर सकते हैं, लिंक लिस्ट से भी कर सकते हैं। अगर आप कोई दूसरा अप्रोच भी लेना चाहें वो भी आप ले सकते हैं। हम लेकिन एरे और लिंक लिस्ट यहाँ पर मेनली यूज़ करते हैं एक Stack को बनाने के लिए। बट मान लो यहाँ पर अभी क्या हो कि एक एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप के तौर पे जब मैं Stack को लिखूंगा तो मैं कहूँगा देखो भाई मैं अगर अपनी Stack बना रहा हूँ तो मुझे पॉइंटर चाहिए टॉप मोस्ट एलिमेंट पर, ठीक है। तो मैं अगर इसको बोल दूँ कि ये यार मेरी Stack है, तो मेरा जो पॉइंटर होगा टॉप मोस्ट एलिमेंट में उसको मैं कह दूंगा टॉप, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको मैं कहूँगा मुझे एक पॉइंटर चाहिए जो पॉइंट करता है टॉप मोस्ट एलिमेंट में, और इसको मैं कहना चाहूँगा टॉप, ठीक है। और इसकी मुझे रिक्वायरमेंट है, ठीक है, ये मेरा टॉप पॉइंटर है, इसकी मुझे रिक्वायरमेंट है, एक पॉइंटर मुझे चाहिए टॉप, ताकि मुझे पता चल जाए कि यार जो मेरी Stack है उसका टॉप मोस्ट एलिमेंट कौन सा है, कौन सा पॉइंट कर रहा है। और ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये हमारा इंट डेटा टाइप हो सकते हैं, ये अगर आप सी प्लस प्लस यूज़ कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं, बट फॉर लर्निंग पर्पज़ हम यहाँ पर इंटीजर डेटा टाइप्स यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो मैं इनको मार्क कर देता हूँ कुछ इंटीजर्स से। मैंने यहाँ पर दो, पाँच, नौ और छः एज एन एग्जाम्पल ले लिया है जो कि इंटीजर्स हैं हमारी Stack के अंदर, ठीक है। और Stack एक बकेट की तरह है, Stack एक कंटेनर की तरह है जिसके अंदर आप आइटम्स डाल रहे हैं, और जब आइटम्स आप निकालेंगे तब आपने जो सबसे आखिरी आइटम डाला है वो निकालोगे आप बाहर पहले, सबसे पहले वही निकलेगा। जैसे कि नौ इस केस में सबसे पहले बाहर निकलेगा, ठीक है। तो मैंने अपने प्रोग्रामर से कहा कि भाई देखो मुझे एक Stack का इम्प्लीमेंटेशन चाहिए कोड में और मुझे चाहिए पॉइंटर एक टॉप मोस्ट नोड में, यानी कि मैं डिफाइन कर सकूं, मैं पता कर सकूं और कभी भी मुझे चेंज भी करना हो तो वो कर सकूं अपना टॉप मोस्ट पॉइंटर, यानी कि pointer to top most element. तो ये टॉप है।
ठीक है। दूसरी बात मैं उससे कहूँगा कि यार देखो, मैं ऑब्वियसली अपने डेटा को तो स्टोर करना ही चाहूँगा उसमें, तो in order to create a stack we need a pointer to the top most element along with other elements which are stored inside the stack. यानी कि हमें टॉप मोस्ट एलिमेंट का पॉइंटर चाहिए और हमें उन एलिमेंट्स को स्टोर करने की जगह चाहिए जो और एलिमेंट्स स्टोर होने वाले हैं। जैसे कि इस केस में मेरी Stack में स्टोर है नौ, छः, पाँच और दो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, ये तो मेरा डेटा हो गया जो कि मैंने यहाँ पर स्टोर कर लिया, आई एम हैप्पी, मुझे टॉप पॉइंटर मिल गया। अब मैं Stack में कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करना चाहूँगा और वो ऑपरेशंस क्या होंगे, वो ऑपरेशंस होंगे इसके अंदर कुछ एलिमेंट डाल दो। जैसे मान लो ये एलिमेंट मान लो नहीं है, ठीक है, आ, तो मैं इसके अंदर और एलिमेंट डाल सकता हूँ। मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इसको। अभी मेरी Stack जो है वो फुल है, मैंने आप लोगों को फुल करके दे दी थी Stack क्योंकि मैं एक एग्जाम्पल दे रहा था। तो आपकी Stack की जो कैपेसिटी है उसके हिसाब से ये फुल हो भी सकती है और फुल नहीं भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो Stack है मेरी, मैंने इसको बनाया है और इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, मैं इसके अंदर और एलिमेंट डाल सकता हूँ। जैसे कि मुझे अगर ये डालना है तो मैं यहाँ पर अंदर ऐसे डाल दूंगा, ठीक है। और अगर मुझे निकालना है किसी एलिमेंट को बाहर तो मैं पॉप आउट कर लूँगा एलिमेंट, यहाँ पर इस तरह से मैं इसको निकाल दूंगा बाहर। तो मैं इसको आराम से बाहर निकाल सकता हूँ, लेकिन अभी मैं नहीं निकाल रहा हूँ, उसे बोलते हैं पॉप ऑपरेशन। तो कुछ ऑपरेशंस यहाँ पर मैंने Stack एडीटी में डिफाइन किए हुए हैं ताकि जो भी बंदा इस एडीटी को देखकर इंप्लीमेंटेशन करेगा मेरे Stack की, वो एकदम क्लियर हो कि उसको क्या करना है। पहला ऑपरेशन जो कि मैंने उसको बोला वो है पुश, यानी कि एक एलिमेंट अगर मैं Stack में डालना चाहता हूँ, आप यहाँ पर देखो डायग्राम बनाया मैंने, ये एलिमेंट Stack के अंदर मैं डाल रहा हूँ, इसको बोलेंगे पुश। अगर मैं रिमूव करना चाहता हूँ टॉप मोस्ट एलिमेंट Stack में, मैं उसको बोलूँगा पॉप ऑपरेशन, यानी कि इस Stack में से अगर मैंने नौ निकाल लिया तो मैं कहूँगा कि मैंने Stack में से पॉप कर लिया, ठीक है। कौन सा एलिमेंट निकलेगा, हमेशा टॉप मोस्ट निकलेगा। तो पॉप में मुझे बताना नहीं है कि मैंने कौन सा एलिमेंट पॉप कर लिया। आप पाँच को पॉप कर ही नहीं सकते, आप पॉप करोगे तो आपको नवा एलिमेंट ही पहले निकालना पड़ेगा। तो जब हम कहते हैं पॉप फ्रॉम द Stack, मतलब हम टॉप मोस्ट एलिमेंट को बाहर निकाल लेते हैं। हम कहते हैं पुश इनसाइड द Stack, तो हम Stack के अंदर उस एलिमेंट को डाल देते हैं। किस एलिमेंट को डाला ये हमें बताना होगा कि भाई ये एलिमेंट हम पुश कर रहे हैं Stack के अंदर, ठीक है, बढ़िया। इसके बाद पीक, पीक क्या है कि एक गिवन पोजीशन पर क्या वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो मैं कहता हूँ कि मुझे ऊपर से एक दो तीन, तीसरे पर कौन सी वैल्यू है जो कि पाँच है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर पीक कर सकता हूँ, यानी कि अपनी Stack को झांक कर देख सकता हूँ और एक इंडेक्स में क्या वैल्यू है ये मैं पता कर सकता हूँ। वो होता है पीक ऑपरेशन हमारा, ठीक है। तो ये पीक ऑपरेशन हमारा एक इंडेक्स के हिसाब से ऊपर से, नीचे से नहीं ऊपर से हम पता कर सकते हैं कि कौन सा एलिमेंट जो है वो हमारा आ, ये तीसरे पोजीशन पे, पांचवें पोजीशन पे, छठे पोजीशन पे, जो भी पोजीशन आपको दी गई है उस पर है, ठीक है।
और उसी के साथ साथ यहाँ पर दो फंक्शंस मैंने एक ही लाइन में लिख दिए हैं, is empty और is full, क्योंकि ये दोनों काफ़ी सिमिलर हैं। Is empty का मतलब क्या Stack खाली है, is full का मतलब क्या Stack भरी हुई है। अगर हमारी Stack भरी हुई है तो इसका मतलब कि हम इसमें और एलिमेंट नहीं डाल सकते, और अगर हमारी Stack खाली है इसका मतलब हम उसमें से एलिमेंट बाहर नहीं निकाल सकते क्योंकि उसमें कोई एलिमेंट ही नहीं है। तो ये दोनों फंक्शंस हमारे लिए डिटरमिन करते हैं कि क्या हमारी Stack खाली या भरी हुई है, ठीक है। तो ये थे कुछ ऑपरेशंस। ये नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल के दे दूंगा, तो इसकी कोई टेंशन आपको नहीं होने वाली है, आपको ये डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा नोट्स का। अब इम्प्लीमेंटेशन की बात करते हैं कि Stack को किस तरह से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। Stack की डेफिनेशन लिखी है, Stack is a collection of elements with certain operations following LIFO यानी कि last in first out discipline, ठीक है। Stack can be implemented using an array और लिंक लिस्ट। हम देखेंगे दोनों किस तरह से एरे की सहायता से इंप्लीमेंट होगी Stack और किस तरह से लिंक लिस्ट की सहायता से इंप्लीमेंट होगी Stack, ठीक है। इससे पहले कि मैं यहाँ पर आगे बढ़ूँ, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मैंने सारे नोट्स जो हैं यहाँ पर डाल दिए हैं। कभी-कभी क्या होता है कि मैं जब वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और वीडियो अपलोड करने के कुछ घंटों तक मैं नहीं डाल पाता हूँ नोट्स, आप लोग इनको हैंड रिटन फॉर्म में भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप इस फॉर्म में भी इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और उसी के साथ साथ आप लोग जो है अगर यहाँ पर ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर टाइप भी अवेलेबल करा रखे हैं, आप इनको भी पढ़ सकते हैं आराम से। आप यहाँ पर पढ़ें और पढ़ने के बाद आप देखो वही चीज़ है। अगर आपको ज़्यादा ये आपका बन रहा है, जैसे कि मैं हूँ, मैं पर्सनल बताता हूँ, मैं जो है जब पहली बार पढ़ रहा हूँ तो हैंड रिटन नोट्स मुझे अच्छे लगते हैं, मेरी आंखों को ज़्यादा अच्छा लगता है वो, तो आप वो कर सकते हो, इनको डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। मतलब मकसद यहाँ पर यह है कि आप सीख जाओ। मैं यहाँ पर आप लोगों को सारे नोट्स का लिंक सब कुछ मैंने यहाँ पर आपको अवेलेबल करा रखा है। उसी के साथ साथ जैसे जैसे मैं कोड लिखता हूँ, जैसे कि मैंने सर्कुलर लिंक लिस्ट का कोड लिखा, वो सारा कोड यहाँ पर अवेलेबल है। और यहाँ पर मैंने इसको कॉपी करके और मैं इसको रन कर सकता हूँ अपने यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड में डालकर। तो आप जो है यहाँ पर सारे नोट्स डाउनलोड कर लेना। ये Stack के भी डाल दूंगा नोट्स में। मुझे थोड़ा टाइम लग जाता है कभी-कभी नोट्स डालने में, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैं जो है बहुत जल्दी लिख पाऊँ नोट्स। अब मैं अगर ये नोट्स मैंने लिखे हैं, मैं वीडियो बना रहा हूँ और वीडियो बनाने के बाद मुझे बहुत सारे काम करने होते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक डालना है और उसके बाद मुझे इसको अपलोड करना है साइट पे, तो काफ़ी टाइम लग जाता है उसमें यार। और फिर उसके बाद आप लोग देख रहे हो कि किस तरह के नोट्स हैं, आपको लेवल मैं अपने मुंह से नहीं बोलूँगा, आप लोग खुद पढ़ के आप ही देखो कि कितनी मेहनत लगती होगी इस तरह के नोट्स बनाने में। मैं खुद नहीं बोलना चाहता कि नोट्स बहुत अच्छे हैं और ये वो, कि मैं आपके फीडबैक को welcome करना चाहता हूँ यहाँ पर। तो बताओ कमेंट में, औरों को भी बताओ यार नोट्स की क्या लेवल है, किस तरह के हैं, जिन्होंने पढ़े हैं वो लोग बताओ औरों को भी। और थोड़ा सा अगर आप शेयर करोगे playlist को तो बहुत अच्छा लगेगा। सैडली बहुत ही कम लोगों ने, इनफैक्ट सिर्फ दो लोगों ने पिछले एक वीक में शेयर की है playlist Instagram पर। मैंने दोनों की स्टोरी लगाई, आयुष ने की थी और गौतम करके कोई थे, उन्होंने की थी। तो थैंक यू यार दोनों को, और आप लोग सपोर्ट करते हो और बहुत ही छोटी जो जनता है जो सपोर्ट कर रही है उनमें से आप दोनों आते हो, तो यार तहे दिल से थैंक यू। और अगर आप लोग भी यार करो शेयर तो काफ़ी मुझे हेल्प मिलेगी, आप लोग शेयर करोगे तो बहुत सारे बच्चों तक पहुंचेगी ये playlist. तो यार प्लीज़ इस बार कर दो शेयर, अगर आपने पहले नहीं करी तो। आपका स्क्रीनशॉट लेकर इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाना है, मुझे टैग ज़रूर करना ताकि मैं आप लोगों की स्टोरी को वापस से अपलोड कर सकूँ। वापस से मैं आप लोगों की स्टोरी पर आपको टैग करके अपनी स्टोरी लगाऊंगा। अगर आप लोगों ने इंस्टा पर फॉलो नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है मैंने, और पिन कमेंट में भी मैं डाल दूंगा इंस्टाग्राम का लिंक। आई होप कि आप लोगों को ये वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे। इमीडिएटली नोट्स अवेलेबल करा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको ये नोट्स मिल जाएंगे, तो उसकी भी टेंशन नहीं है। सीधे डाउनलोड करना और इनको पढ़ना। और अभी भले ही जो मैंने वीडियो में बोला वो नोट्स में बोलने के बराबर ही है, मतलब दोनों चीज़ें एक ही हैं, लेकिन जब आप बाद में मान लो छः आठ महीने के बाद रिवीजन चाहोगे तो ये नोट्स बहुत ज़्यादा कारगर साबित होंगे आप लोगों के लिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो इसीलिए मैंने लिखे हैं, काफ़ी टाइम लगाकर पेन चेंज करके, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर रेड पेन ब्लू पेन अलग अलग करके मैंने यूज़ किया हुआ है। तो आ, अगर आप लोग शेयर करोगे बहुत दिल से अच्छा लगेगा, और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। अगर आप लोगों ने playlist एक्सेस नहीं करी है तो वो आप अपने लिए ज़रूर कर लेना एक्सेस। यहाँ पर क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके इसको सेव कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.